नमस्कार दोस्तों, Pathik lockdown video series two के एपिसोड नंबर 10 में आपका फिर एक बार स्वागत। आज हम बात करने वाले हैं हम हम हमारे goals अचीव करने में, why do we fail at our goals. हम हमारे गोल अचीव क्यों नहीं कर पाते? हम गोल सेट करते हैं बट उनको अचीव क्यों नहीं कर पाते? सो uh, so, कई साल पहले मैं एक फाइव स्टार होटल में uh, उनकी एक नई विंग थी, वहाँ रहने चला गया और जैसे ही मैंने रूम में एंट्री की मैं काफ़ी इंप्रेस हो गया because uh, वो room global five star hotels के मुकाबले थी की थी। रूम का साइज़ काफ़ी बड़ा था, मैट्रेसेस बहुत आरामदेह थे और uh, उनके जो बाथरूम्स थे वो अल्ट्रा मॉडर्न थे। तो मैंने चेकआउट करते समय उनको वैसे फीडबैक भी दिया कि बहुत बेहतरीन रूम्स बनाए हैं। कई महीने बाद उस होटल के आर्किटेक्ट जो थे उनको मिलने का मुझे योग आ गया और मैंने कॉम्प्लीमेंट किया उनको। मैंने कहा कॉन्ग्रेचुलेशन, because वो वही आर्किटेक्ट थे जिन्होंने ताज का भी आर्किटेक्चर किया था। सो मैंने कहा sir you have done a great job. तभी उन्होंने मुझे रोका और कहा कि मुझे कॉन्ग्रेचुलेट मत करो because ये काम मैंने आधा ही किया है। डिजाइनिंग स्टेज तक मैं था, उसके बाद मैं विड्रॉ हो गया because owners को जल्दी थी कि जल्दबाजी में हम काम फिनिश करें और हम वैसा नहीं करते हैं because वैसे करने में कभी-कभी वाटर प्रूफिंग में कमियां हो जा कमियां रह जाती है या फिर पेंट्स में कमी रह जाती है, कहीं ना कहीं कमी रह जाती है और बाद में प्रॉब्लम्स इरप्ट होते हैं और उससे हमारा नाम खराब होने के काफ़ी संभावना थी। इसलिए उन्होंने कहा कि मैं मैं आधे काम में ही मैंने वो काम छोड़ दिया, तो मुझे उसका क्रेडिट मत दीजिए। और ओनर्स को जल्दबाजी थी, उनको जल्दी काम खत्म करना था because उनको रेवेन्यू जल्दी चाहिए था, उनका इंटरेस्ट बर्डन बढ़ रहा था, so they wanted to earn fast. अब कई महीने बाद मुझे फिर एक बार उस होटल में रहने का योग आ गया और जैसे मैं रूम में गया मैंने देखा वो आर्किटेक्ट सच कह रहे थे, इंडीड बाथरूम में से लीकेज हो रहा था और पेंट पील ऑफ हो रहा था। तो दोस्तों मुद्दा ये है कि कई बार ऐसे होता है कि हम गोल सेट करते हैं, उसके लिए एक डेडलाइन सेट करते हैं और फिर हमें एक जुनून सवार हो जाता है कि कुछ भी करके डेडलाइन से पहले मुझे उस गोल को अचीव करना ही है और हम अचीव कर भी लेते हैं। बट जैसे हमने इस एग्जाम्पल में देखा, we have to face the consequences, उसके परिणाम भी हमें फेस करने पड़ते हैं। uh, पर हम हमें ये सिखाया गया है कि कुछ भी हो जाए हमको डेडलाइन को रिस्पेक्ट करना है और हमारे नंबर्स जो है वो हमको हासिल करने ही है। फिर वो कुछ भी हो, अगर आपका ईयर एंड आ रहा है तो आपको सेल्स के नंबर्स अचीव करने होते हैं, या फिर आपका आपकी कोई परीक्षा है तो पढ़ाई नहीं हुई है फिर भी आपको जाके वो एग्ज़ाम देनी ही है और कैसे भी करके वो उतने मार्क्स आपको स्कोर करने ही होते हैं। आपको कोई किसी कस्टमर को डिलीवरी करनी है और प्रोडक्शन हुआ नहीं है फिर भी जल्दबाजी में प्रोडक्शन फिनिश करो और डिलीवरी करो, ये सब हमको सिखाया जाता है बिकॉज यदि हमने डेडलाइन ऑनर नहीं की, डेडलाइन से पहले हमने हमारा गोल अचीव नहीं किया है, वो नंबर्स हासिल नहीं किए, तो ब्लेम हमको ही किया जाता है, जिम्मेदार हमको ही ठहराया जाता है, हमको फेलियर करार दिया जाता है और इस डर से कि हम फेल ना हो हम मैनिपुलेट करते हैं, काफ़ी सारा स्ट्रेस लेते हैं, बट we ensure कि कुछ भी हो जाए हम वो गोल अचीव करें।
पर दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं ऐसे कौन से वो चार फैक्टर्स है जिसके वजह से हम गोल हासिल नहीं कर पाते। एंड यदि हम इन चार फैक्टर्स पे काम करें तो नेक्स्ट टाइम गोल सेटिंग के टाइम या गोल अचीवमेंट के टाइम हमें थोड़ी सी आसानी हो सकती है। ये चार चैप्टर्स <clears throat> ये चार फैक्टर्स क्या है ये आपको बताने से पहले आपको कहना चाहूँगा कि यदि आपने अभी भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलिए ताकि नेक्स्ट टाइम जब कोई वीडियो रिलीज़ हो आपको नोटिफिकेशन मिले। यदि आपने पहले की वीडियोस मिस किए तो टॉप लेफ्ट कार्ड पे क्लिक कीजिए, वहां आपको पहले के वीडियोस के लिंक मिल जाएंगे और आप पहले के वीडियोस भी आप देख सकते हैं, या फिर प्लेलिस्ट में जाइए, आपको वहां लिंक्स मिलेंगे, आप वहां भी पहले के वीडियोस उसके ज़रिए देख सकते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो शेयर कीजिए और अपने कमेंट्स कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिए। तो दोस्तों, वो कौन से चार फैक्टर्स है जिसके वजह से हम हमारे goals कई बार अचीव नहीं कर पाते? फैक्टर नंबर वन है Lack of research. कई बार हम research नहीं करते, गोल अचीव करने के लिए जितनी जानकारी हासिल करनी चाहिए उतना नहीं, वो नहीं करते और उस वजह से भी गोल अचीव करने में या हासिल करने में फेल हो सकते हैं। दस पंद्रह साल पहले अगर यदि किसी के पास होंडा गाड़ी होती थी तो बहुत गर्व की बात मानी जाती थी। होंडा सिटी हो या होंडा सिविक हो, मुझे याद है मैं जब होंडा सिविक ड्राइव करता था तो कोई सिग्नल पे गाड़ी खड़ी हो जाए तो नेबरिंग गाड़ी वाला आदमी ऐसे लिटरली पीप करता था, because वो जो उसका डैशबोर्ड था वो एयरप्लेन के कॉकपिट जैसा था, तो लोगों को देखने की you know they had a curiosity, उनको उत्सुकता होती थी कि ये, ये, ये कैसे दिखता है। तो बहुत बढ़िया गाड़ी थी होंडा सिटी। उसके कई साल बाद टोयोटा ने काफ़ी इंजन्स, डीजल इंजन्स इंट्रोड्यूस करना शुरू किए, क्योंकि डीजल के प्राइसेस बहुत कम हो गए और उस कंपटीशन के साथ रहने के लिए होंडा ने भी डीजल इंजन्स बनाना शुरू किया, जबकि होंडा को डीजल इंजन्स बनाना नहीं आता था, तब तक उनके पास खाली पेट्रोल इंजन्स थी। और जैसे उन्होंने डीजल इंजन्स बनाना शुरू किया उनका फेलियर की शुरुआत हो गई। Honda Jazz, Honda Mobilio, Honda Amaze, सारे के सारे मॉडल्स उनके W R V, B R V, सारे के सारे फेल होने लग गए। और मज़े की बात यह है कि जब तक वो फेल हो चुके थे डीजल के प्राइसेस फिर बढ़ गए, फिर petrol cars came into vogue, but तब तक होंडा का ब्रांड नेम काफ़ी ख़राब हो चुका था। सो नेक्स्ट टाइम यदि जब भी आप गोल सेटिंग करो या किसी ध्येय प्राप्त करने के लिए काम शुरू करें तो उससे पहला research करना मत भूलिए। नंबर टू, <clears throat> शायद आपने research किया हो लेकिन गोल अचीव करने के लिए जो Skills चाहिए वो आपके पास नहीं है। एक दिलचस्प किस्सा मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। नवजोत सिंह सिद्धू ने ये शेयर किया है। आ, उन्होंने कहा कि ये शायद सचिन तेंदुलकर की सेकेंड या थर्ड इंटरनेशनल टूर थी और सामने वाली टीम वेस्ट इंडीज़ थी। उस दिन बारिश हुई थी तो पिच पूरी की पूरी गीली थी और उस पिच पे बैटिंग करना आसान बात नहीं है। तो नवजोत सिंह सिद्धू ने अजहरुद्दीन जो कैप्टन थे इंडिया के, उनको कहा कि एक अच्छा काम करो, जाके टॉस जीतो ताकि हमें फील्डिंग, हम फील्डिंग कर सके, हमें बैटिंग नहीं करनी। तो अजहरुद्दीन ने भी हाव हाव कहा और वो चले गए टॉस के लिए। टॉस के बाद उन्होंने वहां से सिग्नल किया कि pad up, pad up, that means वो टॉस हार चुके थे। अब पिच की तरफ जा रहे हैं नवजोत सिंह सिद्धू और सचिन तेंदुलकर।
अब चलते समय नवजोत सिंह सिद्धू ने सचिन से पूछा कि क्या करेंगे अब, पिच तो गीला है। तो सचिन ने उनको कहा कुछ नहीं, खेलेंगे। तो फिर नवजोत सिंह सिद्धू ने फिर कहा कि फिर पहला ओवर कौन खेलेगा? तो सचिन ने कहा तुम खेलो। तो नवजोत सिंह सिद्धू कह रहे हैं मैं पहला ओवर खेलने गया और वो सामने लंबे चौड़े वेस्ट इंडियन बॉलर्स वो इतनी पेस से, इतनी इतनी तेजी से दौड़ के आते थे कि जब वो बॉल करते थे ऐसे लगता था कि बॉल शायद आसमान से टपक रही हो। और पहले सात बॉल नवजोत सिंह सिद्धू ने फेस किए और सिद्धू कहते हैं कि एक बॉल नो बॉल था, वो छोड़ के बाकी छह बॉल आ, मेरे शरीर के अलग अलग विभिन्न अंगों पे लगे। He said I got hurt. मैंने कैसे वैसे मेरी विकेट बचाई, बट मेरा कॉन्फिडेंस पूरा का पूरा खत्म हो चुका था। आ, दूसरा ओवर सचिन को खेलना था, इयन बिशप बॉलिंग करने वाले थे, वो दौड़ के आए और उन्होंने जैसे ही बॉल बॉल किया सचिन आगे चलते गए, he came charging along the pitch और सीधा छक्का जड़ दिया। नेक्स्ट बॉल पर फोर मार दिया। वो देख के नवजोत सिंह सिद्धू हक्का बक्का हो गए। उन्होंने कहा तू कर क्या रहा है? तो सचिन ने कहा तुमने मुझे पहले ओवर के बाद कहा था कि जैसे ही बॉल की टप्पी पड़ती है ग्राउंड पे फिर वो कहाँ जाएगा समझ में नहीं आता बिकॉज पिच वेट है, तो मैंने बॉल की टप्पी पड़ने ही नहीं दी, बॉल टप्पी पड़ने से पहले ही मार दिया। अब दोस्तों समझो, ये कहना बहुत आसान है कि फुल टॉस बॉल लो और सिक्स मारो, बट करना आसान नहीं था। नवजोत सिंह सिद्धू जैसे सीजन बैट्समैन को भी वो ये कर नहीं पाए, बट सचिन कर पाया। तो यदि आपने बड़े गोल सेट किए और उसका प्लान है तो प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए जो Skills आने चाहिए वो भी आपके पास होने चाहिए। अगर वो नहीं है तभी भी आपका प्लान फ्लैट होके आप फेल होने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। थर्ड फैक्टर एकदम आसान है दोस्तों, Lack of Discipline. आपके पास नियंत्रण नहीं है, आपके पास Discipline नहीं है। यदि आपके पास अनुशासन नहीं है तो गोल अचीव करना बहुत मुश्किल है। अब अनुशासन को ज़रूरत से ज़्यादा लोग डरते हैं, अनुशासन इस वर्ड को डरते हैं, Discipline बहुत डिफिकल्ट है, it is very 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 difficult to be discipline, but actually है बहुत आसान। रोज आप थोड़ा थोड़ा भी काम करो और कंसिस्टेंटली करो तो काम बन सकता है, पर काफ़ी लोग नहीं करते इसलिए फेल हो जाते हैं। फिर आता है चौथा और most important factor, and that is called the role of environment, बाहर की परिस्थितियों का योगदान। अभी कभी कभी वेदर खराब हो सकता है, uh, कई बारी कस्टमर डिफिकल्ट हो सकता है, इकोनॉमी डाउन हो सकती है, कुछ भी हो सकता है because of which you may not achieve your goal. तो इस फैक्टर को भी कंसिडर uh, करना बहुत ज़रूरी है। सो नेक्स्ट टाइम दोस्तों जब आप गोल सेट करोगे तो सिर्फ determination, विल पावर या पॉजिटिव थिंकिंग से काम नहीं चलेगा, आपको चारों चीज़ें करनी पड़ेंगी। नंबर वन, आपको अपना research करना पड़ेगा। सो गोल के बारे में जितनी जानकारी हासिल हो सकती है उसको कीजिए और उसके बाद प्लान बनाइए, हो सके तो प्लान बी भी बनाइए। अब यहाँ मैं कहना चाहूँगा कि गोल का प्लान बनाते समय आपका एक्सपीरियंस, आपका नॉलेज आपके बहुत काम आएगा। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपकी थिंकिंग क्लैरिटी, आपकी सोच कितनी क्लियर है उस पर निर्भर करता है आपका प्लान कितना अच्छा होगा। दूसरा फैक्टर है दोस्तों, अपने आप को जो ज़रूरी Skills है आ, equip yourself, मतलब uh, वो Skills हासिल करना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि अगर आपको बिजनेस करना है तो सिर्फ प्रोडक्शन कैसे करना इज नॉट, वो सिर्फ उतना इनफ नहीं है। आपको सेलिंग भी आना चाहिए, आपको कैसे बेचते हैं माल वो वो स्किल भी आना चाहिए, आपके पास स्ट्रैटेजी थिंकिंग होना चाहिए, आपके पास फिनेंस का नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, आपके पास Leadership Skills होना बहुत ज़रूरी है। ये सब ना हो तो बिजनेस में कहीं ना कहीं अटकाव आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। तीसरा बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सिंपल करके मैं आपको कहूंगा, जो आप कहोगे मैं करूंगा उसको वैसे के वैसे कीजिए, दैट्स इट, और उसको हम बोलते हैं अनुशासन। और चौथा और मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्टर मैं यहां कहना चाहूंगा दोस्तों, आपने कितना भी बढ़िया प्लान बनाया हो, मेरी बात सुनिए, आपने कितना भी बढ़िया प्लान बनाया हो, प्लान फेल होने ही वाला है। There is nothing in this world called a perfect plan. So जब प्लान फेल होगा उसके बाद ये फोर्थ स्टेप इंपॉर्टेंट है, जो आपको सीख मिलेगी उससे सीखना और अपने आप को समाना। That means to adapt to the new situation is very very important. आप जितने आसानी से कर पाओगे उतने आसानी से आप अपना गोल अचीव कर पाओगे। सचिन तेंदुलकर को तो वैसे बनना था पेस बॉलर, बट बहुत उन, उनको अपनी जर्नी में ये रियलाइज हुआ कि ये पॉसिबल नहीं है, तो उन्होंने सोचा चलो मैं बैटिंग की तरफ जाता हूँ। अब सोचिए अपने ईगो को सबड्यू करके, अपने ईगो को दबा के, कि एक्सेप्ट करके ये शायद मेरा ये गोल गलत हुआ है, और एनवायरनमेंट से सीख के Adapt करना कोई आसान बात नहीं है। महेंद्र सिंह धोनी एक बैट्समैन थे, बहुत अच्छे बैट्समैन थे, बट वर्ल्ड्स बेस्ट बैट्समैन नहीं थे। उनके कोच को ये बात समझ में आया और उन्होंने कहा अगर आपको इंडियन टीम में जगह भी पानी है तो खाली बैटिंग से नहीं होगा, you have to be wicket keeper batsman, because ये कॉम्बिनेशन बहुत रेयर है। और उसके बाद ऑफकोर्स उन्होंने ये दिखाया कि उनके Leadership Skills कितने अच्छे हैं, and he took his career to the next level. और एक एग्जांपल मैं देना चाहूँ तो ओडियो नाम का एक प्लेटफॉर्म था, इट वाज अ स्टार्टअप जो फेल हो गया। आई एम श्योर आपने एक नाम कभी सुना भी नहीं होगा। बट ओडियो कंपनी के जो एम्प्लॉयज़ थे उन्होंने आपस में उनके आपस में कम्युनिकेशन के लिए एक प्लेटफॉर्म बनाया गया था ताकि क्विक मैसेजिंग हो और ताकि मैसेजिंग फास्ट हो, उस मैसेजेस का लिमिट रखा गया था 140 कैरेक्टर्स। अब ओडियो तो फेल हो गया, पर ये मैसेजिंग प्लेटफॉर्म उस कंपनी का मेन बिजनेस मॉडल का हिस्सा बन गया और उसी को हम आज ट्विटर के नाम से जानते हैं। सो दोस्तों, यदि आप आ, अपने फेलियर से सीख सको और जो नई परिस्थिति है उसके साथ अपने आप को समा सको, अपने आप को उस ढांचे में बिठा सको, तो गोल अचीव करना बहुत आसान हो सकता है। ये चारों चीज़ें आप करोगे तो नेक्स्ट टाइम आपको ये, आप समझ जाओगे कि आपको मैनिपुलेट करने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। आप गोल सेटिंग का प्रोसेस एंजॉय कर सकते हो, goals अचीव कर सकते हो, अपना आत्मविश्वास बढ़ा सकते हो, and you can dream of going to the next level. आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया होगा तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अपने कमेंट्स कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलिए। आज के लिए सिर्फ इतना, फिर मिलेंगे अगले हफ्ते अगले एपिसोड में। Thank you very much and bye bye.